हेलो नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Railways Crackers में आपका। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम खत्म हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स, कल ही के दिन इसका एग्ज़ाम खत्म हुआ था और मैं आपको एक एक करके सारे विषयों के question paper में लेके आने आ गया हूँ विथ आंसर की के साथ। आप अपना आंसर की ज़रूर मिलान करिएगा। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, 824 एनपी का ये पूरा सेट है और इसमें मैं बताने वाला हूँ कि आपके कौन कौन से क्वेश्चन कहाँ कहाँ से पूछे गए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, देर न करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो के अंत तक आप ज़रूर देखिए, तो क्योंकि इसमें बहुत सारे इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं बताने वाला हूँ। देखिए, एग्ज़ाम जो होता है आपका सत्तर अंकों का होता है, ठीक है, सत्तर अंकों का एग्ज़ाम होता है। और देखिए, मैं बता दूं फ्रेंड्स कि जितने भी एग्ज़ाम वाले हैं ना, सभी कोशिश करते हैं कि उनका अच्छा से अच्छा स्कोर बन पाए, ठीक है। एक एक क्वेश्चन को हम लोग डिटेल में जानकारी लेंगे। प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। यह प्रश्न पत्र तीन खंडों में क ख ग में विभाजित किया गया है। प्रत्येक खंड का पहला प्रश्न बहुविकल्पीय है, जिसमें चार विकल्प दे रखे हैं। सही विकल्प को चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है, ठीक है। नीचे आते हैं फ्रेंड्स, तो ये देखिए पेज टू है। प्रत्येक खंड के सभी प्रश्न एक साथ करना आवश्यक है। प्रत्येक खंड नए प्रश्न से प्रारंभ किया जाता है। सभी प्रश्न अनिवार्य है। प्रश्नों के निर्धारित अंक उनके सम्मुख दिए गए हैं। आवश्यकता अनुसार अपने उत्तरों की पुष्टि स्वच्छ एवं नामांकित चित्रों तथा रासायनिक समीकरणों द्वारा कीजिए। देखिए, इसमें जो भी विज्ञान के क्वेश्चन है इसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। खंड एक को हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे, उसके बाद जो खंड ख, उसके बाद खंड ग, ठीक है, उसके बाद क्या क्या आएगा, बहुत सारे खंड हैं, खंड ख ख ग, तीन खंड हैं, तो आपको सारे क्वेश्चन एक एक करके मिलने वाले हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। एक लेंस से पॉइंट टू मीटर तक दूर रखी वस्तु के आभासी प्रतिबिंब का आवर्धन शून्य दशमलव पाँच है, यह लेंस क्या होगा। देखिए क्या होता है कि लेंस जब रखी गई है दो मीटर पॉइंट टू मीटर पर, ठीक है, एक लेंस दे रखी है, इसका जो वेल आपका डिस्टेंस दे रखा है पॉइंट टू मीटर पर दूर रखी गई वस्तु के आभासी, अर्थात उसके जो है ना मिरर इमेज टाइप पड़ रहा है, आभासी प्रतिबिंब का आवर्धन शून्य दशमलव पाँच है, यह लेंस क्या होने वाला है। तो देखिए इसको अब करना क्या है, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, इसका आंसर डायरेक्ट आ जाएगा आपका पॉइंट टू और पॉइंट फाइव का क्या होगा, पॉइंट टू मीटर फोकस दूरी पर का अवतल लेंस, ठीक है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन में क्या दे रखा है, पॉइंट टू मीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख क्या दे रखा है, कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है किस किस में जो है ना कांच का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, ये आपको बताना था, ठीक है। तो देख लेते हैं इसका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है फ्रेंड्स, कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है किस रंग की में ना जो है ना कांच का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। तो मैं बता दूं आपको, चार ऑप्शन दे रखे थे, चार ऑप्शंस में बता दूं फ्रेंड्स, बैगनी में कांच का अपवर्तनांक बहुत ज़्यादा अधिक होता है, लाल रंग के लिए जो है ना अगर पूछा जाए कम किस में होता है तो लाल रंग में होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया फ्रेंड्स कि एक किलो वाट घंटा में कितने जूल होते हैं फ्रेंड्स, तो three to the power three into six into ten power six.
ठीक है, अगर मैं बता दूं फ्रेंड्स कि इसके टोटल कितने हुए हैं, टोटल आपके हो जाएंगे फ्रेंड्स छत्तीस लाख। कितने हो गए हैं friends, three six zero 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 zero, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख, तो छत्तीस लाख। ठीक है, छत्तीस लाख किस प्रकार से लिखोगे आप, तो ये शायद three point six into ten power five हो जाएगा। ठीक, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक गतिमान इलेक्ट्रॉन उत्पन्न करता है, क्या उत्पन्न करेगा? वैद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए चार नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब किस प्रकार का बनता है, उत्तल दर्पण के दो व्यवहारिक उपयोग बताइए। तो उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब किस प्रकार से बनेगा, मैं बात करता हूं फ्रेंड्स कॉन्केव लेंस या कॉन्वेक्स लेंस। ठीक है, उत्तल दर्पण को हम लोग क्या बोलेंगे, कॉन्केव लेंस, और अवतल को हम लोग कॉन्वेक्स कहते हैं। उत्तल क्या हो गया, देखिए कॉन्केव होता है हमारे इस टाइप का कॉन्केव। तो उत्तल दर्पण किस प्रकार से प्रतिबिंब बनाएगा, इस प्रकार से प्रतिबिंब बनाएगा। दो व्यवहारिक उपयोग बताइए। तो अगर हम लोग याद रहे फ्रेंड्स, जब भी हम लोग गाड़ी में चलते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता दूं फ्रेंड्स, जब भी गाड़ी में बैठते हैं उसका जो हेडलाइट होता है वो उत्तल दर्पण का बना होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, दूरदृष्टि दोष, उसको बोलते हैं फ्रेंड्स मायोपिया, इसका निवारण कैसे किया जाता है? तो इसके निवारण के कुछ कुछ उपयोग बता सकते हो आप हमें कमेंट करके, तो इसके निवारण क्या क्या हो सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लस ट्वेंटी डायोप्टर क्षमता के लेंस को आवर्धन क्षमता ज्ञात करना था जब लेंस किसी वस्तु का प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि से की न्यूनतम दूरी पर बना रहा हो तब। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया फ्रेंड्स कि एक मोमबत्ती किसी पर्दे से 90 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है, 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक उत्तल लेंस मोमबत्ती और पर्दे के बीच कहाँ रखें कि मोमबत्ती का वास्तविक तथा छोटा प्रतिबिंब पर्दे पर स्पष्ट बन जाए। या इसका और एक क्वेश्चन अथवा में दे रखा था, निकट दृष्टि दोष, इसको हम लोग फ्रेंड्स बोलते हैं हाइपरमेट्रोपिया, इसके क्या कारण है ये बताया गया है, इसका निवारण की विधि सचित्र समझाइए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया देखिए पढ़ लेते हैं हम इसको। एक तार के सिरों का विभवांतर अर्थात वोल्ट दे रखा है, इसमें आपको 1.5 वोल्ट दे रखा है, उसमें धारा प्रवाहित होती है, होने से 20 सेकंड में 15 जूल प्राप्त ऊर्जा प्राप्त होती है। तो तार में प्रवाहित धारा की गणना कीजिए, धारा की गणना गणना करना है फ्रेंड्स। ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया फ्रेंड्स, अथवा में दे रखा था 250 वोल्ट तथा 5 एम्पियर फ्यूज वाले परिपथ में 25 वाट के कितने बल्ब जल सकते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिष्ट धारा जनित्र का सिद्धांत समझाइए तथा इसकी कार्यविधि का सचित्र वर्णन कीजिए। ठीक है, या अथवा में दे रखा था दो बल्बों जिस जिनमें एक पर 100 वाट, दूसरे में 220 वोल्ट तथा दूसरे पर 60 वाट 220 वोल्ट लिखा है, को एक 220 वोल्ट की सप्लाई लाइन में से समानांतर क्रम में जोड़ा गया है, सप्लाई लाइन से निर्गत धारा की गणना करना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया देखते हैं, हम लोग पढ़ लेते हैं। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्रबल विद्युत अपघट्य नहीं है? तो हाइड्रोजन सल्फाइड जो है ना प्रबल विद्युत अपघट्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन उदासीन घोल के लिए असत्य है? तो शायद इसका क्वेश्चन का आंसर हमें कमेंट जरूर करिएगा। मेरे हिसाब से ये जो है ना आपका ten to the power minus seven mole per litre हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, लेकिन आप हमें जरूर कमेंट कर बताइए असत्य कौन सा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस यौगिक में कैटोनिक केटोन ग्रुप जो है ना वो समूह उपस्थित है? तो आपको मैं बता दूं फ्रेंड्स कि यहाँ पर जो कीटोन ग्रुप है आपका सिंपल सा ग्रुप होगा। यहाँ पर देखिए कीटोन ग्रुप किस प्रकार से बनेगा, ये रहा आपका कीटोन ग्रुप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछेगा friends, IUPAC name, IUPAC name का नामांकन करना है। देखिए friends C H three C H two C ऊपर में डबल बॉन्ड ओ लगा रखा है, ओ एच लगा रखा है, ठीक है। तो क्या बन जाएगा फ्रेंड्स आपका, ये ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप बन जाएगा, ठीक है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप बन जाएगा। मेंडलीव की आवर्त सारणी की चार उपयोगिताओं का विवरण दीजिए। मेंडलीव की आवर्त सारणी की चार उपयोगिताओं का वर्णन दीजिए। चार आवर, आवर्त सारणी, आवर्त सारणी की चार उपयोगिता, उसके बारे में डेफिनेशन में बताइए, ठीक है। और दे रखा था फ्रेंड्स क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं हम लोग। भौतिक एवं रासायनिक गुणों के आधार पर एथेनॉल और एथेनॉइक अम्ल में अंतर स्पष्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिंक सल्फाइड से जिंक धातु प्राप्त करने का रासायनिक समीकरण लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स, निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है फ्रेंड्स, दहन अभिक्रिया, प्रतिस्थापन अभिक्रिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया फ्रेंड्स, धातु एवं अधातु में अंतर स्पष्ट कीजिए। मेटल और नॉन मेटल में क्या अंतर है, बहुत ही सिंपल सा डेफिनेशन है, बता बनाइएगा जरूर, आंसर मिल जाएंगे आपको। धातु पर मोर्चा लगाना, मोर्चा लगना को क्या कहते हैं समझाना है, तो मोर्चा, ठीक है। कार्बन की चतुष्फलकीय फलकीय प्रकृति को असंतृप्त एवं असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का उदाहरण देकर समझाना है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट में क्या पूछा गया है फ्रेंड्स, निम्न में संक्षिप्त टिप्पणी करना है इसमें, सजातीय श्रेणी, ऑक्सीकरण अभिक्रिया, ऑक्सीकरण हम लोग ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहते हैं, योगात्मक अभिक्रिया, उदासीनीकरण अभिक्रिया, इसमें डेफिनेशन या टिप्पणी लिखना है आपको। मेंडल के अनुसार मटर के बौने पौधे का जीन प्रारूप क्या होगा? देखिए फ्रेंड्स, लंबे पौधे का जो जीन प्रारूप था पचहत्तर परसेंट था, जबकि बौने पौधे का जो जीन प्रारूप है वो पच्चीस परसेंट है। लेकिन अगर हम बात करें फ्रेंड्स कि जो, जो बौना पौधा था उसमें आपको थ्री रेशियो वन बनेगा, ठीक है, थ्री रेशियो वन बनेगा, तो ये टी टी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। विज्ञान की वह शाखा जिसमें जीवाश्म, ठीक है, जिसमें जीवाश्म का अध्ययन कहलाता है, क्या कहते हैं फ्रेंड्स उसको, पैलियोन्टोलॉजी। आप हमें कमेंट जरूर करिएगा ऑप्शंस को देख देख कर, ठीक है जी, आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हो रहे हैं। घेंगा रोग का नियमन करता है कौन करता है फ्रेंड, तो थायरॉक्सिन करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया केवल जंतुओं में पाई जाती है? तो फ्रेंड्स याद रहे तंत्रिकीय नियंत्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लूकोज अणु के ऑक्सीकरण में से ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में यीस्ट से क्या उत्पाद बनते हैं, इसका क्वेश्चन पूछा गया था, दो प्रश्न दो अंक इसमें थे। हमारे पाचन में अम्ल की भूमिका क्या है, वर्णन करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया, देखिए पादपों में जल तथा खनिज लवण के संवहन का वर्णन करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आकृति आकार तथा रंग रूप में भिन्नता होने के बावजूद सही मानव एक ही प्रजाति में रखे गए हैं, कारण बताना था इसमें।
नेक्स्ट क्वेश्चन टिप्पणी से रिलेटेड था, प्राकृतिक वर्ण प्रतिवर्ती क्रिया। एक लिंगी तथा उभय लिंगी पुष्प में अंतर बताना था तथा दोनों का एक एक उदाहरण भी देना था। या परागण की परिभाषा लिखिए, विभिन्न प्रकार के परागण का नाम लिखिए तथा किसी एक का वर्णन करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं फ्रेंड्स, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, परिवार नियोजन से क्या समझते हैं, जनसंख्या नियंत्रित करने के लिए इसकी विभिन्न विभिन्न विधियों का वर्णन करना था। या पादप हार्मोन के बारे में बता सकते हो आप, परितंत्र के बारे में भी बता सकते हो। तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस हम लोगों ने देखे और ये सारे के सारे क्वेश्चंस को आप हमें बताइए ज़रूर कि आपके एग्जाम कब हुए थे। तो thank you friends, thank you for watching. Video अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। ऐसे ही मैं सामाजिक विज्ञान, संस्कृत के क्वेश्चन, हिंदी के क्वेश्चन, गणित के क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन लेके आऊँगा, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।